अगर आप ऐसे Senior Citizen हैं जिनकी एज 75 ईयर या फिर मोर देन 75 ईयर्स है तो आपको आईटीआर फाइल नहीं करना है। आगे इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में सारी चीज़ें बताने वाली हूँ। नमस्ते दोस्तों, मैं Suman sharma आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने channel Suman education hub में। अगर आप ऐसे Senior Citizen हैं जिनकी एज 75 या फिर मोर देन 75 ईयर्स ओल्ड है तो अब आपको अपनी आईटीआर फाइल करनी की ज़रूरत नहीं है। आपके बिहाफ पे आपका जो बैंक है वो आपका आईटीआर फाइल करेगा। जिस बैंक में आप अपना इंटरेस्ट अमाउंट रिसीव करते हैं, सपोज़ कीजिए किसी बैंक में आपने एफडी करवाई है, वहाँ पे आप इंटरेस्ट आपको मिलता है या फिर आपको पेंशन उसी अकाउंट में आता है, तो वो बैंक जो है अब उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, वो आपके बिहाफ पे आपकी ITR Return को फाइल करेंगे। अगर आपका कोई भी, अगर आप Senior Citizen हैं और आपका कोई भी अदर इनकम सोर्स नहीं है, सिर्फ आपकी इनकम का जो सोर्स है वो आप इंटरेस्ट रिसीव करते हैं या फिर पेंशन आप रिसीव करते हैं, अदर कोई इनकम का सोर्स नहीं है, तो आपको आईटीआर फाइल करने की ज़रूरत नहीं है। बैंक आपके बिहाफ पे आईटीआर फाइल करेगा। आप बैंक में जाके कह सकते हैं कि हमने सुना है कि सेक्शन 194 सी, जो कि इनकम टैक्स का सेक्शन 194 सी है, उसके अकॉर्डिंग जिसकी एज 75 ईयर्स या फिर मोर देन 75 ईयर्स से ऐसे लोग को आईटीआर फाइल नहीं करनी है, उनके बिहाफ पे बैंक आईटीआर फाइल कर रहे हैं, तो बैंक आपका आईटीआर फाइल कर देंगे। कुछ प्रोसीजर है, कुछ डिक्लेरेशन है जो आपको बैंक को देना है। डिक्लेरेशन आपको देना है, फॉर्म 12 बी बी ए आपको देना है, जिसमें कि आपको सारा फिलअप करना है, आपका name, date of birth, PAN card, Aadhaar card, PPO number जो आपका पेंशन नंबर है, यह सारी इन्फॉर्मेशन आपको बैंक को प्रोवाइड करनी है, सो दैट करेक्टली बैंक जो है सारा डाटा प्रिपेयर कर सके और आपका जो रिटर्न है आपके बिहाफ पे कर सके। तो अगर आप ऐसे Senior Citizen हैं जिनकी एज 75 ईयर्स या फिर मोर देन 75 ईयर्स है, तो अब आपको इन सारे चक्करों में नहीं पड़ना है। आप बैंक पे जाके बैंक से रिक्वेस्ट कर सकते हैं और बैंक आपके बिहाफ पे आपका रिटर्न फाइल करेगा। उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आप सभी लोग के लिए हेल्पफुल रही होगी। अगर हेल्पफुल रही है तो प्लीज़ मेरे चैनल, दोनों चैनल को सपोर्ट कीजिए, इंग्लिश एंड हिंदी दोनों चैनल को। Thank you for watching, keep watching.